पटाक्षेप भाग एक, क्या पूरी हुई शरद और सुरभि की प्रेम कहानी। माँ, मैं नेहा से विवाह करना चाहता हूँ, अनंत ने सिडनी से फोन पर सुरभि को सूचना दी। कौन नेहा? सुरभि चौंक उठी, उसे यकीन ही नहीं हो रहा था। अनंत तो अभी 25 वर्ष का ही था, उसने इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया? सुरभि के दिमाग में तो उस का अनंत अभी वही निर्झर हंसी से उसके वात्सल्य को भिगोने वाला, दौड़कर उसके आंचल में छिपने वाला नन्हा मुन्ना बेटा ही था। अब देखते ही देखते इतना बड़ा हो गया कि विवाह करने का मन ही नहीं बनाया, बल्कि लड़की भी पसंद कर ली। पति अवलंब की मृत्यु के बाद उसने कई कठिनाइयों को झेल कर ही उसकी परवरिश की और जब अनंत को अपने प्रोजेक्ट के लिए सिडनी की फेलोशिप मिली तब उसने अपने दिल पर पत्थर रख कर ही अपने जिगर के टुकड़े को खुद से जुदा किया। वह समझती थी कि बेटे के उज्जवल भविष्य के लिए अपनी ममता का त्याग करना ही होगा। आखिर कब तक वह उसे अपने आंचल से बांध कर रख सकती थी? अब तो उसके पंखों में भी उड़ान भरने की क्षमता आ गई थी। अब वह भी अपने जीवन के महत्वपूर्ण फैसले लेने में समर्थ था। उसने अपने बेटे की पसंद को वरीयता दी और फौरन हाँ कर दी। अनंत को अपनी मां पर पूरा यकीन था कि वे उस की पसंद को नापसंद नहीं करेगी। नेहा भी सिडनी में उसी के प्रोजेक्ट पर काम कर रही थी। वहीं दोनों की मुलाकात हुई जो बाद में प्यार में बदल गई और दोनों ने विवाह करने का मन बना लिया। नेहा के पेरेंट्स ने इस रिश्ते को स्वीकार कर लिया। सुरभि ने अनंत से नेहा की फोटो भेजने को कहा जो उसे जल्द ही मिल गई। फोटो देखकर वह निहाल हो गई। कितनी प्यारी बच्ची है, भंवरे सी काली काली आंखें, आत्मविश्वास से भरी हुई, कद पाँच फुट पाँच इंच, होठों पर किसी को भी जीत लेने वाली हंसी, सभी कुछ तो मनभावन था। नेहा की हंसी ने सुरभि के बिसरे हुए अतीत को जीवंत कर दिया था। कितनी प्यारी पहचानी हुई हंसी है, ये हंसी तो उसके ख्यालों से कभी उतरी ही नहीं। इसी हंसी ने तो उसके दिन का चैन, रातों की नींद छीन ली थी। इसी हंसी पर तो वह कुर्बान थी। तो क्या नेहा शरद की बेटी है? नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? हो सकता है ये मेरा भ्रम हो। उसने फोटो पलट कर देखा, नेहा कोठारी लिखा था। उसका शक यकीन में बदल गया। वह अचंभित थी। नियति ने उसे कहाँ से कहाँ ला कर खड़ा कर दिया। किस प्रकार वह प्रतिदिन नेहा के रूप में शरद को देखा करेगी। लेकिन वह अनंत को मना भी तो नहीं कर सकती थी, क्योंकि नेहा शरद का प्यार है जिसे छीनने का उसे कोई हक भी नहीं है। सो इस शादी को मना करने का कोई समुचित आधार भी तो नहीं था। वह बेटे को क्या कारण बताती? धोखा तो शरद ने उसे दिया था, उसका बदला नेहा से लेने का कोई औचित्य भी नहीं बनता था। आखिर उसका अपराध भी क्या है? नहीं नहीं, अनंत और नेहा एक दूसरे के लिए तड़पे, यह उसे मंजूर नहीं था। शादी के बाद पता ही न चला कि शरद कहाँ है और उसने कभी जानने का प्रयास भी नहीं किया। अब उसका मन उससे छलावा कर रहा था। नेहा की फोटो देखते ही लगता मानो शरद ही सामने खड़े मुस्करा रहे हों। शरद ने न जाने कब चुपके से उस के जीवन में प्रवेश किया था। शरद जिसने उसकी कुंवारी रातों को चाहत के कई रंगीन सपने दिखाए थे। डॉट कैसे भूल सकती थी वह दिन जब उसने विश्वविद्यालय में बीए प्रथम वर्ष में एडमिशन लिया था। भीरू प्रवृत्ति की सहमी सहमी सी लड़की जब पहले दिन क्लास अटेंड करने पहुंची तो बड़ी ही घबराई हुई थी। जगह जगह लड़के लड़कियां झुंड बनाकर बातें कर रहे थे। वह अचकचाई सी कॉरिडोर में इधर उधर देख रही थी। उसे अपने क्लासरूम का भी पता नहीं था। कोई भी ऐसा नहीं दिख रहा था जिससे वह पूछ सके। तभी एक सौम्य दर्शनीय व्यक्तित्व वाला युवक आता दिखा। उसने तनिक हकलाते हुए पूछा, रूम नंबर चालीस किधर पड़ेगा? उस लड़के ने उसे अचंभे से देखा, फिर तनिक मुस्कुराते हुए बोला, आप रूम नंबर चालीस के सामने ही खड़ी हैं। ओह, वो झेप गई और क्लास में जाकर बैठ गई। Hi, I am Nima Kothari. उसने पलट कर देखा। उसकी बगल में एक प्यारी सी उसी की समवयस्क लड़की आकर बैठ गई। उसने सुरभि की ओर मैत्री का हाथ बढ़ाया। कुछ ही देर में दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। क्लास समाप्त होते ही दोनों एक साथ बाहर आ गईं। दादा, नीमा चिल्ला उठी। सुरभि ने चौंक कर देखा, वही युवक उनकी ओर बड़ा चला आ रहा था। क्यों रे, क्लास ओवर हो गई थी या यूं ही बंक करके भाग रही है? उसने नीमा को छेड़ा। नहीं दादा, क्लास ओवर हो गई थी। और आपने ये कैसे सोच लिया कि हम क्लास बंक करके भाग रहे हैं? उसके स्वर में थोड़ी नाराजगी थी। सॉरी बाबा, अब नहीं कहूँगा, उसने अपने कान पकड़ने का नाटक किया। नीमा मुस्करा उठी। फिर उसने पलटकर सुरभि से उसे मिलवाया, दादा, इन से मिलो, ये है सुरभि टंडन, मेरी क्लासमेट। और सुरभि, ये है मेरे दादा शरद कोठारी, सॉफ्टवेयर इंजीनियर, बेंगलुरु में पोस्टेड हैं। उसने दोनों का परिचय कराया। सुरभि संकोच से दोहरी हुई जा रही थी। बड़ी मुश्किल से उसने नमस्कार की मुद्रा में हाथ जोड़े। मैं इनसे मिल चुका हूँ, क्यों है ना? उसने धृष्टता से मुस्कुराते हुए सुरभि की ओर देखा। अच्छा, नीमा ने शोखी से कहा। घर आकर सुरभि उस पूरे दिन के घटनाक्रम में उलझी रही। यह क्या हो रहा है? ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ। न जाने कितने लोगों से प्रतिदिन मुलाकात होती रहती थी, लेकिन इतनी बेचैनी तो पहले कभी नहीं हुई। मन में कई सवाल उमड़ा घुमड़ रहे थे। नीमा तो कह रही थी कि शरद बेंगलुरु में है, तो फिर यहाँ क्या कर रहा है? फौरन ही उसका मन जवाब देता, हो सकता है आजकल यहीं हो और अपनी बहन को पहले दिन यूनिवर्सिटी छोड़ने आया हो। रहर कर शरद का मुस्कुराता चेहरा उसकी आंखों के सामने आकर मुंह चिढ़ाने लगता था। क्यों झकझोर दिया ना मैंने तुमको? हाँ रही हो न मुझसे मिलने को बेचैन? हाँ हाँ, मैं बेचैन हो रही हूँ तुमसे मिलने के लिए। क्या तुम भी? वह अनायास ही बुदबुदा उठी। क्या हुआ दीदी, तुम नींद में क्या बुदबुदा रही हो? बगल में सोई हुई उसकी छोटी बहन रितु ने पूछा। क्या हुआ? कुछ भी तो नहीं। तूने कोई सपना देखा होगा। सुरभि ने खिसियाकर चादर में अपना मुंह ढांप लिया और सोने की कोशिश करने लगी। दूसरे दिन हजारों मनौतियां मनाते हुए वह घर से निकली। काश कि आज भी शरद से मुलाकात हो जाए तो कितना अच्छा होगा। पूरे दिन दोनों सहेलियां साथ ही रहीं, किंतु वह नहीं आया। चाह कर भी वह नीमा से कुछ भी नहीं पूछ सकी। शर्म ने उसे जकड़ रखा था। उसका मन शरद से मिलने को बेचैन हो रहा था, पर संस्कारों के चाबुक की मार से उसने खुद को साधे रखा था। इन्हीं विचारों में डूब उतर रही थी कि तभी शरद आता दिखा। क्या बात है दादा, आज आप फिर यहाँ? आज तो मेरा दूसरा दिन है और मैं कोई अकेली भी नहीं हूँ। नीमा ने शरद को छेड़ा। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं कल सुबह की फ्लाइट से वापस चला जाऊंगा। सोचा आज तुझे थोड़ा घुमा फिरा दूं, इत्मीनान से बातें करत हैं, तुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं? फिर तो अरसे बाद ही मुलाकात होगी। शरद ने सुरभि की ओर देखते हुए कहा। नीमा मन ही मन में मुस्करा रही थी, जबकि सुरभि का चेहरा आरक्त हो रहा था और बड़ी ही सरलता से उसके मन के भावों की चुगली कर रहा था। अच्छा दादा, आप सुरभि से बातें करिए, मैं अभी कॉमन हॉल से होकर आती हूँ। नीमा ये कहने के साथ सुरभि की ओर देखकर मुस्कुराती हुई चली गई। सुरभि की समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बोले। तभी शरद बोल उठा, तुम्हें कुछ कहना तो नहीं है, मैं कल सुबह चला जाऊंगा। नहीं, मुझे क्या कहना है, सुरभि नर्वस हो रही थी। ठीक है, फिर यह न कहना कि मैंने तुम्हें कुछ कहने का मौका नहीं दिया, शरद ने तनिक ढिठाई से कहा। तभी नीमा आते हुए दिखी। नीमा ने आकर बताया, आज क्लासेज सस्पेंड हो गई हैं। ये कहने के साथ उसने आगे कहा, चलो न दादा, कहीं घूम फिर आएं। तू चलेगी न सुरभि? सुरभि पसोपेश में पड़ गई, क्या करे, जाने का मन तो है पर यदि घर में यह बात पता चली तब माम पापा कुछ गलत न समझ बैठे। वैसे भी जब उसके दाखिले की बात हुई तभी मामाजी ने टोका था, जीजा जी लड़की को विश्वविद्यालय भेजकर आप गलती कर रहे हैं, कहीं हाथ से निकल न जाए। लेकिन उसका मन चंचल हो रहा था, क्या हुआ यदि थोड़ी देर और शरद का साथ मिल जाए, और वह तैयार हो गई। तीनों ने खूब घुमाई फिराई की। शाम को नीमा और शरद ने अपनी कार से उसे उसके घर छोड़ा। उसके माम पापा भी उन दोनों से मिलकर बहुत प्रभावित हुए। दूसरे दिन उसका मन बहुत अशांत था। आज शरद चला जाएगा, न जाने अब कब मुलाकात हो। वह बड़े ही अनमने ढंग से क्लासेज के लिए तैयार होकर यूनिवर्सिटी के लिए निकल गई। सामने से नीमा आते दिखी। सुरभि को देखते ही वह चहक कर बोली, पता है दादा आज भी नहीं गए, एक माह के लिए अपनी छुट्टियां बढ़ा ली हैं। असल में दादा के जाने के नाम से ही मम्मी परेशान होने लगती हैं। बस दादा को रुकने का बहाना मिल गया, उन्होंने अपना जाना कैंसिल कर दिया। लेकिन सुरभि अच्छी तरह समझती थी कि वह क्यों नहीं गया। अब अक्सर ही दोनों की मुलाकातें होने लगी और उसने अपना दिल शरद के हवाले कर दिया, बिना ये जाने कि शरद भी उसको प्यार करता है या नहीं। लेकिन जब शरद ने बिना किसी लागलपेट के सीधे साधे शब्दों में अपने प्यार का इजहार कर दिया तो वह झूम उठी। ऐसा लग रहा था मानो पूरा सतरंगी आसमान ही उसकी मुट्ठी में सिमट आया हो। वह अरमानों के पंखों पर झूला झूलने लगी। एक रविवार को शरद अपने पेरेंट्स और नीमा को लेकर उसके घर आ धमका। उसने अपने कमरे की खिड़की से देखा, उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। चलो दीदी, माँ ने तुम्हें ड्राइंग रूम में बुलाया है, ऋतु ने आकर उसे चौंका दिया। वह अचकचाई सी मां के बुलाने पर सबके बीच पहुंच गई। शरद के पेरेंट्स उसके पेरेंट्स से बातों में मग्न थे। उसे देखते ही शरद की मां ने उसके दोनों हाथों को पकड़कर अपनी बगल में बिठा लिया। हमें आपकी बेटी बहुत ही पसंद है, हम इसे अपने घर की बहू बनाना चाहते हैं, अगर आपको इतराज न हो। वह शर्म से लाल हो रही थी। माम पापा इसी बात पर निहाल थे कि उन्हें घर बैठे ही इतना अच्छा रिश्ता मिल गया। उन्होंने फौरन हाँ कर दी। उसकी भावी सास ने पस से अंगूठी निकाली और शरद से उसे पहनाने के लिए कहा। शरद ने लपक कर उसका हाथ पकड़ लिया और उसकी अनामिका में अंगूठी पहनाकर अपने प्यार की मुहर लगा दी। स ने भी मां द्वारा दी गई अंगूठी शरद को पहनाकर अपनी स्वीकृति दे दी। उसे ये सब स्वप्न सा महसूस हो रहा था। आखिर इतनी जल्दी उसका प्यार उसे मिलने वाला था। वह इस जल्दी उसका प्यार उसे मिलने वाला था। वह इस अप्रत्याशित सगाई के लिए तैयार न थी। क्या सच में जो प्यार उसके दिल के दरवाजे पर अब तक दस्तक दे रहा था वह उसकी झोली में आ गिरा। तभी भाभी कहकर नीमा उससे लिपट गई। लज्जा के मारे उससे वहां बैठा भी नहीं जा रहा था। वह नीमा को लेकर अपने कमरे में आ गई। सगाई के बाद तो शरद अक्सर ही उसके घर आने जाने लगा था। अब उसे अपनी ससुराल में कभी भी आने का परमिट जो मिल गया था। इस एक महीने में वह सुरभि के साथ एक पूरा जीवन जीना चाहता था। अधिक से अधिक समय वह अपनी मंगेतर के साथ बिताना चाहता था। दोनों कभी मूवी देखने चले जाते, कभी दरिया के किनारे हाथों में हाथ डाले घूमते नजर आते। भविष्य के सुंदर सपने संजोते अपनी स्वप्नों की दुनिया में विचरण करते थे। पहले तो सुरभि को शर्म सी आती थी, लेकिन अब घूमने फिरने का लाइसेंस मिल गया था। सभी लोग बेफिक्र थे कि ठीक भी है, दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह समझ लेंगे तो जिंदगी आसान हो जाएगी। वह दिन भी आ गया जब शरद को बेंगलुरु वापस जाना था। वह भावविह्वल हो रही थी। शरद उसे अपने से लिपटाए दिलासा दे रहा था। बस कुछ ही दिनों की तो बात है, फिर हम दोनों एक हो जाएंगे। जहां मैं वहां तुम, हमारे ऊपर कोई बंधन नहीं होगा। और सुरभि ने उसके सीने में अपना मुंह छिपा लिया। डॉट शरद उसका मुंह ऊपर उठाकर बार बार उसके होठों पर अपने प्यार की मुहर अंकित कर रहा था। शरद चला गया उसे अकेला छोड़कर यादों में तड़पने के लिए। विवाह जाड़े में होना था और अभी तो कई माह बाकी थे। फोन पर बातों में वह अपने विरह का कुछ इस प्रकार बखान करता था कि सुरभि के गाल शर्म से लाल हो उठते थे। वो उस की बातों का उत्तर देना चाहती थी किंतु शर्मों के होठों को सी देती थी। नीमा अक्सर उसे छेड़ती और वह शर्मा जाती। अक्टूबर का महीना भी आ गया था। घर में जोर शोर से शादी की तैयारियां चल रही थीं। माम पापा पूरा पूरे दिन उसे इस मॉल से उस मॉल टहलाते थे। उसकी पसंद की ज्वेलरी और साड़ियां आदि खरीदने के चलते क्लासेज छूट रही थीं। जब वो कुछ कहती तो माँ बोलती, अब ससुराल में जाकर ही पढ़ाई करना। वह चुप रह जाती थी। नवंबर का महीना भी आ गया। तैयारियों में और भी तेजी आ गई थी। निमंत्रण पत्र भी सबको जा चुके थे कि तभी उन पर गाज गिरी। शरद ने अपने पापा को सूचना दी कि उसने अपने साथ ही कार्यरत किसी सोमा रेड्डी से विवाह कर लिया है। सुरभि टूट गई। उसे शरद पर बेहद यकीन था। शरद उसे इस प्रकार धोखा देगा ये तो उसने सपने में भी नहीं सोचा था। वह शरद जो उसे अपनी आंखों से ओझल भी नहीं होने देना चाहता था, उसके बालों से अटखेलियां करता, कभी कहता, तुम्हारी झील सी गहरी आंखों में मैं डूब डूब जाता हूँ, सागर की लहरों सा लहराता, तुम्हारा बदन मुझे अपने में समेटे लिए जा रहा है। ऐसे कैसे धोखा दे सकता है वह उसे? वह खुद से ही सवाल करती। शरद के पापा बहुत ही लज्जित थे और हाथ जोड़कर सुरभि के परिवार से अपने बेटे के धोखे की माफी मांग रहे थे। और नीमा, वह तो सुरभि से नजरें मिलाने की हिम्मत ही नहीं जुटा पा रही थी। लेकिन अब इन बातों से फायदा भी क्या था। निराशा के अंधकार में वह नई राह तलाशने की कोशिश करती, लेकिन हर राह शरद की ओर ही जाती थी। उसके आगे तो सड़क बंद ही मिलती थी और वह अंधेरों में भटक कर रह जाती थी। कहीं से प्रकाश की एक भी किरण नजर नहीं आती थी। अब वह नाते रिश्तेदारों व मित्रों से नजरें चुराने लगी थी, जबकि माँ उसे समझाती थी, बेटा तेरा कोई दोष नहीं है, दोष तो हमारा है जो हमने उस धोखेबाज को पहचानने में भूल की। दो माह बाद ही पापा ने उसका विवाह अवलंब से कर दिया। अवलंब इनकम टैक्स ऑफिसर थे और बहुत ही सुलझे हुए व्यक्तित्व के थे। पापा ने उनसे शरद और सुरभि की कोई भी बात नहीं छिपाई थी और परिवार के सम्मान की खातिर ही उसने इस विवाह को स्वीकार कर लिया था। अवलंब सही माने में अवलंब थे। उन्होंने कभी भी उसे इस बात का आभास तक न होने दिया कि वे उसके अतीत से परिचित हैं और उन्होंने उसे अपने प्यार से लबरेज कर दिया। अब उसे शरद की याद भी न के बराबर ही आती थी। वह अवलंब का साया बन गई थी। दो वर्षों बाद ही उसके जीवन की बगिया में अवलंब के प्यार का एक फूल खिला, अनंत, उसका बेटा।
वह अपने आप को दुनिया की सबसे खुशनसीब स्त्री समझने लगी थी। अवलंब का बेशुमार प्यार और अनंत की किलकारियों से वह अपने अतीत के काले अध्याय को भूल चुकी थी, लेकिन नियति उस पर हंस रही थी। तभी तो दो दिनों के दिमागी बुखार से अवलंब उसे अलविदा कहकर उसके जीवन से बहुत दूर चला गया और अब वह अपने बेटे के साथ अकेली रह गई। अवलंब के ऑफिस में ही उसे नौकरी मिल गई। वह अकेली ही चल पड़ी उस डगर पर जो नियति ने उस के लिए चुनी थी। उसे अपने पति के हर उस सपने को पूरा करना था जो उन्होंने अनंत के लिए देखे थे। उसे अनंत का भविष्य संवारना था। उसे आकाश की अनंत ऊंचाइयों तक पहुंचाना था। अनंत था भी बड़ा ही मेधावी, सदा अव्वल रहने वाला। पीछे पलट कर उसने कभी देखा ही नहीं और लगातार तरक्की की ओर बढ़ता गया। सिडनी में अनंत को फेलोशिप मिल गई थी और उसके उज्जवल भविष्य के लिए सुरभि ने बिना नानुकुर किए उसे विदेश भेज दिया। वहां उसे नेहा मिली, जिससे वह विवाह करना चाहता था और जिसकी मंजूरी सुरभि ने फौरन ही दे दी। उसका मन उसे भटका रहा था। यदि वास्तव में नेहा शरद की ही बेटी हुई तो क्या वह शरद का सामना कर सकेगी? क्यों उसने ये रिश्ता स्वीकार कर लिया? अब क्या वह अनंत को मना कर दे इस शादी के लिए? लेकिन सब कुछ इतना आसान भी तो नहीं था। अब यदि अनंत ने इनकार का कारण पूछा, तब क्या वह अपने ही मुंह से अपने अतीत को बयां कर सकेगी जिसने उसके जीवन के माने ही बदल दिए थे? शरद की बेटी को क्या वह दिल से स्वीकार कर सकेगी? कहीं ऐसा न हो कि शरद के प्रति उस के प्रतिकार का शिकार वह मासूम बच्ची बने। नहीं नहीं, शरद का बदला वह नेहा से कैसे ले सकती थी? वह बेटे का दिल भी तो नहीं तोड़ सकती थी, वरना वह भी वह बेटे का दिल भी तो नहीं तोड़ सकती थी, वरना वह भी नेहा की नज़रों में शरद के समान ही गिर जाएगा। उसने अनंत को फोन किया। हेलो, दूसरी तरफ से अनंत का स्वर उभरा। बेटा, तुम नेहा से वहीं शादी करके इंडिया आ जाओ। मैं यहाँ एक ग्रैंड रिसेप्शन दे दूंगी ताकि सभी रिश्तेदारों से बहू का परिचय भी हो जाए और हाँ, नेहा के माम पापा को विशेष निमंत्रण दे देना। अनंत और नेहा का रिसेप्शन सचमुच बड़ा ही शानदार था। सभी नाते रिश्तेदार व सगे संबंधी इकट्ठे हुए थे। सुरभि गेट पर सभी का स्वागत कर रही थी। तभी शरद अपनी पत्नी के साथ आता दिखा। उसने हाथ जोड़कर दोनों का स्वागत किया। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। वह ऐसा प्रदर्शित कर रही थी मानो वह शरद को पहचानती ही नहीं है। लेकिन शरद उसे देखकर अचकचा गया। धीरे से बोला, सुरभि तुम। वह शरद की बात को अनसुना करके दूसरे मेहमानों की ओर बढ़ चली। खिसियाया हुआ शरद उसे बराबर आते जाते देख रहा था, लेकिन वह उससे किनारा कर रही थी। शरद को बात करने का वह कोई मौका ही नहीं दे रही थी। अनंत नेहा के साथ घूम फिर कर सभी मेहमानों से मिल रहा था। सुरभि भी सबसे अपनी बहू का परिचय करा रही थी, साथ ही उसकी तारीफों के पुल भी बांधती जा रही थी। सभी मेहमान विदा हो गए, रह गए बस शरद और उसकी पत्नी सोमा। अब वो उनकी ओर मुखातिब हुई, कहिए कैसा लगा सारा इंतजाम आप लोगों को? अपनी ओर से तो मैंने कोई भी कसर नहीं छोड़ी। बहुत ही अच्छा प्रबंध था। आपको देखकर ऐसा लगता है कि मेरी बेटी को बहुत ही समझदार सास मिली है। आइए हम लोग गले तो मिल लें, कहकर सोमा उसके गले लग गई। सुरभि ने कंखियों से शरद को देखा। उसका चेहरा सियाह हो रहा था। शायद उसे इस बात का एहसास हो रहा था कि सुरभि उसे न पहचानने का बहाना कर रही है। उसे इस बात का तो अंदाजा था कि वह नाराज है, किंतु उसे कुछ कहने का मौका तो दे, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी बेवफाई का बदला नेहा से ले। वह इन्हीं विचारों में डूब उतरा रहा था। उन लोगों के रुकने की व्यवस्था सुरभि ने अपने घर के गेस्ट रूम में ही की थी। रात्रि के दो बज रहे थे। सुरभि की आंखों में नींद नहीं थी। वह अतीत के सागर में गोते लगा रही थी। क्यों किया शरद ने मेरे साथ ऐसा, और इन पच्चीस वर्षों में उसने एक बार भी यह जानने की कोशिश नहीं की कि मेरा हश्र क्या हुआ, मैं जीवित भी हूँ या नहीं। जिस प्रकार समाज में मेरा अपमान हुआ था उस से तो मर जाना ही उचित था। वह तो पापा की सूझबूझ से अवलंब जैसे पति मिले तो जीवन में फिर एक बार आशा का संचार हुआ। लेकिन शरद की यादें हमेशा ही तो मन में उथल पुथल मचाती रहीं। अपने अतीत को अपने सामने पाकर वह विह्वल हो रही थी। इतना गहरा रिश्ता बन गया है, कैसे निभेगा? अब तो बार बार ही शरद से आमना सामना होगा। तब वह बेचैन होकर अपने घर के लॉन में टहल रही थी। तभी सुरभि, शरद ने पीछे से आकर उसे चौंका दिया। आप यहाँ इस समय क्यों आए हैं? वह पलटी, उसका स्वर कठोर था। सुरभि, एक बार, बस एक बार मुझे अपना पक्ष साफ करने दो, फिर मैं कभी भी तुमसे कुछ भी नहीं कहूँगा। मैं तुमसे क्षमा भी नहीं मांगूंगा, क्योंकि जो मेरी मजबूरी थी उसे मैं अपना अपराध नहीं मानता हूँ। कैसी मजबूरी? कौन सी मजबूरी? मैं कुछ भी सुनना नहीं चाहती हूँ। जो हुआ अच्छा ही हुआ। आपके इनकार ने मुझे अवलंब जैसा पति दिया जो वास्तव में अवलंब ही थे, और इसके लिए मैं आपकी आभारी हूँ। सुरभि ने अपने कमरे की ओर कदम बढ़ाए। रुको सुरभि, एक बार मेरी बात तो सुन लो। मेरे सीने पर जो ग्लानि का बोझ है वह उतर जाएगा। हमारे रास्ते तो अलग हो ही चुके हैं, एक मौका, बस एक मौका दे दो, शरद ने सुरभि की राह रोकते हुए कहा। सुरभि ठिठक कर खड़ी हो गई, कहिए क्या कहना है, कहाँ से शुरू करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। शरद झिझक रहा था। देखिए, आपको जो भी कहना हो जल्दी से कह दीजिए, कोई आ जाएगा तो आपकी किरकिरी हो जाएगी। सुरभि कोई आ जाएगा तो आपकी किरकिरी हो जाएगी। सुरभि ने कदम आगे बढ़ाने का उपक्रम किया। हूँ, तो सुनो, यहाँ से जाने के बाद मैं बहुत ही उल्लसित था। स्वप्न में मैं हर रोज तुम्हारे साथ अपना जीवन बिता रहा था। हर ओर मुझे तुम ही तुम नजर आती थीं। मेरे सभी सहयोगी बहुत ही खुश थे। मेरे एमडी मिस्टर अनिल रेड्डी ने भी ढेरों मुबारकबाद दी। जब विवाह के पंद्रह दिन ही बचे थे, मेरे साथियों ने एक फाइव स्टार होटल में बड़ी ही शानदार पार्टी का आयोजन किया। मिस्टर रेड्डी भी अपनी पत्नी व बेटी सोमा, जो मेरी सहयोगी भी थी, के साथ मेरी पार्टी में शामिल हुए। ड्रिंक्स के दौर चल रहे थे, किसी को कुछ भी होश नहीं था। डांस फ्लोर पर सभी थिरक रहे थे कि अचानक मैं लड़खड़ा कर गिरने लगा। सोमा, जो उस समय मेरी ही डांस पार्टनर थी, ने मुझे संभाल लिया। नशा गहरा रहा था और उस पर उसके शरीर की मादक सुगंध में मैं खोने लगा। एक पल को मुझे ऐसा लगा जैसे तुम ही मुझे अपनी ओर आमंत्रण दे रही हो। मैंने सोमा को अपनी बाहों में भर लिया और सामने वाले कमरे में लेकर चला गया। सोमा ने भी कुछ ज्यादा ही पी ली थी। उन्हीं नाजुक पलों में संयम के सारे बांध टूट गए और वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। हम दोनों एक दूसरे की आगोश में लिपटे पड़े थे कि अचानक, what have you done rascal, you have spoiled my daughter's life, now you are sacked from your job, चीखते हुए मिस्टर रेड्डी अपनी पुत्री सोमा को एक तरह से घसीटते हुए लेकर चले गए। मैं परेशान भी था और शर्मिंदा भी। यह मैंने क्या कर दिया? तुम्हें पाने को मैं इतना आतुर था कि सोमा को तुम समझ बैठा और पतन के गर्त में जा गिरा। दूसरे दिन मिस्टर रेड्डी ने मुझे दोबारा जॉब इस शर्त पर वापस की कि मैं सोमा से शादी कर लूं, क्योंकि इस घटना का सभी को पता चल चुका था। सोमा के सम्मान का भी सवाल था। बस मैं मजबूर हो गया और इस प्रकार उससे मुझे विवाह करना ही पड़ा। मैं तुम लोगों को क्या मुंह दिखाता। बस एक इनकार की सूचना अपने पापा को दे दी। बाद में मिस्टर रेड्डी ने मुझे अपना पार्टनर बना लिया। अब तुम जो भी चाहो समझो।
मैंने तुम्हें सब कुछ हूबहू बता दिया, हो सके तो क्षमा कर देना। नेहा मेरी एकलौती बेटी है, उसे अपनी बेटी ही समझना, मेरा बदला उससे न लेना। इतना कह कर शरद चुप हो गया। ठीक है शरद, जो हुआ सो हुआ। नेहा आपकी बेटी ही नहीं, मेरी बहू भी है। मेरी कोई बेटी नहीं है, उसने मेरी ये साध पूरी की है। अब आप अपने कमरे में सोने जाइए, सोमाजी जाग जाएंगी, आपको न पाकर परेशान हो जाएंगी। मैं भूल चुकी हूँ कि कभी आप से मिली भी थी और आप भी भूल जाए, कह कर सुरभि अपने कमरे की ओर मुड़ गई। शरद भी चुपचाप अपने कमरे की ओर चला गया। इस प्रकार एक बिसरी हुई कहानी का पटाक्षेप हो गया। पर शरद के मन में आज भी अपराधबोध था। सुरभि पच्चीस वर्षों से जिस हल्की आंच पर सुलग रही थी, वो आज बुझ गई। शरद नहीं तो क्या, उसकी बेटी तो अब उसने बहू के रूप में पा ही ली न।